पूरा सा उपन कर दूँगा देखिए पूरा जामपार आप उपन कर देजे आज मैं आपको देखाऊंगा फिलिप्स 32 इंच का मोडल नमबर स्कीन पर देख लिजिए अज जो फॉल्ट में आपको देखा हूंगा इजी टेकनिक सबसे पहले पाउर स्वीच अन कर रहा हूं क्या प्रोब्लेम है अच्छा सवाच करिए पाउर ऑन किया है पाउर लाइट आया है देखिए उसका बाद स्टैंड रिलीस होगे देखिए हलका सा स्कीन में लाइट है देखिए बैक लाइट ओके नो डिस्प्लेई यह आप कैसे से रिपियर करेंगे स्कॉर्ट काड मेथोड इजी टेक्निक दो मिरिट का अंदार आप यह सेड रेडी कर पाएंगे वह टेक्निक मैं आपको देखा हूंगा आप वेडियो देखिए क्लाइट ओके नो डिस्प्लेई देखिए इसमें सी शॉट पैनल यूज किया है देखिए पैनल का नामबर आप आच्छा से स्कीन पर देख लीजिए देखिए इसमें देखिए यह हमारा DC-DC-IC है और यह हमारा तीकन पॉसेसर है और यह हमारा लेबल शिप्टर है तो स्वीच मैं पाउर स्वीच ओन करूंगा देखिए ओन करने का बाद आप देखिए यह हमारा स्वीचिंग हो रहा है यह जो कोईल है यह कोईल इस कोईल इस 3.3 वोल्ड इस कोईल इस 3.3 वोल्ड और क्या है देखिए डिस इख विची । वीच कोईल इस वीच प्रेखिह लिए वोल्ड के यह कोईल्स मैं कौई विबल्ड इस работेबल इस हॉवëर ओंधoking गांध ओके औल वोल्टेस प्रेजेंट बट बैक लाइट ओके नो डिस्प्लेए यह डिसी डिसी आइसी है इसका साथ गामा भी आइसी का साथ इन बिल्ड है यह हमारा गामा है 18 चैनल गामा है देखिए यह से 1 यह से स्टार्ड होगा और यहां पर यह एंड है 18 वान टू 18 तो यह हमारा तिकोन पॉसेसर है यहां पर एंटर्स हो रहा है होने का बाद देखिए और एक दिस्टी से सेक्शन में यहां पर देख लेजिए यह पी फ्यन पी ट्रैंजिस्टर टू SM-डी डाऊड तीनों मिलकर भीजी एच बोल्टेज जेनरेट कर रहा है ओके और एक SMD डाइट और NPN ट्रैंजिस्टर मिलकर VGL वोल्टेज जेनरेट कर रहा है कभी-कभी एक ट्रैंजिस्टर एक ट्रैंजिस्टर बार्न हो जाता है इसलिए मैं इसका कौन सा ट्रैंजिस्टर होगा यह मैं आपको बता दिया और देखिए यह हमारा लेबल शिप्टर है यहाँ पर देखिए LC1 LC2 यह हमारा कॉड इवन है यह हमारा गेट सिगनल है पूरा STV 1, 2, 3, 4 सब कुछ है देखिए इसमें गोल्टेज नहीं है देखिए नमर वान LC1 और LC2 में तो आपको विजिल विजिज फ्लाक्ट्वेशन भूल्टेज मिलना चाहिए न वो तो नहीं है यहाँ पर देखिए यह हमारा लेबल शिप्टर IC के अंदर विजिज भूल्टेज एंटर सो रहा है विजिल भूल्टेज एंटर सो रहा है और यहाँ पर देखो तीकोन पॉसेसर से जो आ रहा है LC तीकोन देखिए यहाँ पर देखिए यह वोल्टेज फ्लाक्ट्वेशन होगा जीरो एक्टिव हाई और एक्टिव लो एक्टिव हाई एक्टिव लो ऐसा फ्लाक्ट्वेशन आएंगे तब समाझ पाएंगे हमरा अत्तिकोन पॉसेसर पर्फेक्ट है काम कर रहा है यह लेबल सिप्टर में और नहीं तो पैनल का अंदर कोई प्रब्लेम हो सकता है लेकिन इसमें मौजा की बात क्या है देखिए यह जो पूरा सारी सिगनल आउटपूट हो रहा है इसको काट अप करने के लिए आपको कोई काटिंग करने का जरुरत नहीं है आप जो जांपर है यह देखिए नीचे जांपर है और उसका उपर में एक जांपर है लाइनिंग तो यह उपर नीचे वाला जो जांपर है यह हमारा इसी साइड में है राइट साइड में इसी साइड का और उपर वाला जो जांपर है टॉप पर्शन में यह हमारा लेफ साइट का गेट सिग्नल का काटिंग तो यहाँ पर देखो आहां वना तो गेट सिग्नल में कोई वोल्टेक्ट फ्लाक्ट्वेशन नहीं हो रहा है अभी तब तो हम क्या करेंगे यह जांपर पहले काटिंग करेंगे आप प्रेक्टिकल देखिए मैं इसको स्वीच अन क कर दिया अभी यह जांपर को मैं डिस्करेट करूंगा आप देखेंगे दोस्तों वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज जूरू लाइक सेर और सब्सक्राइब कर जिए और हमारा चैनल में जाहिए ऐसा बहुत सारी फॉल्ट फैंडिंग वीडियो में आप्लेट करते पूरा जांपर आप उपन कर देजिए पूरा उपन कर दो सब्सक्राइब दोस्तों जो वीडियो आप देख रहा है यह पूरा लाइप वीडियो है आपको मैं आभी ओन करकर देखाऊंगा हमारा सेट रेडी हुआ की नई हुआ आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आप खोद एक काम कर पाएंगे देखिए इसको मैं और स्वीच ओन करूंगा और यहाँ पर जो LC1, LC2 है यहाँ पर मैं देखिए वोल्टेज आ गिया न दोस्तों देखिए यहाँ है ओल्रेडी वोल्टेज फ्लेक्शुशन स्टार्ड हो गया जो और इवन यहाँ पर हमरा STB जो है STB वोल्टेज आ गिया यह हमारा RST है और यह तो C के भी सिगनल के पोजिटिव फोल्टेज भी लेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 ठीक है तो आप स्कीन पर देखिए एक बार मोल्टस तो रेडी हो गया और इसको आप एक बार देख लिए देखिए देखिए नो सिगनल लीखा अल्डेडी आ गिया तो आप इसको सोर्स पेस करिए देखिए डिस्पेल आया है ना दुस्तों तब को पिक्चर में देखाऊंगा वीडियो कैसे लागा कमंड बक्स भी बात आईए ओके थैंक्यू एक्रिवर्टी